दोस्तों नमस्कार, Patliputra university PG Session 2022 से 24 वाले स्टूडेंटों के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया स्टार्ट कर लिया गया। हम इस वीडियो में बात करेंगे regular course and vocational course के लिए, यानी ट्रेडिशनल एंड वोकेशनल दोनों कोर्स के लिए हम इस वीडियो में रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स जानकारी हम आपके साथ में साझा करेंगे। कितना पेमेंट लगेगा, क्या कुछ होने वाला, तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में कवर किया जाएगा, लास्ट तक बने रहेगा। और पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा टेलीग्राम का, जिसको उसको उस लिंक को यदि आप ज्वाइन करते हैं तो आपको पूरा पूरा अपडेट ऑटोमेटिक प्राप्त होता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमने यहाँ पे जो भी रेगुलर कोर्स हैं या फिर वोकेशनल कोर्स हैं, तमाम का जानकारियाँ यहाँ पे हमने लिख रखा है और हम नोटिफिकेशन के जरिए हम पूरा का पूरा अपडेट देने का प्रयास करेंगे। तो जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, नोट यहाँ पे देख सकते हैं डेट में यहाँ पे नौ तारीख के यहाँ पे मेंशन किया गया और यहाँ पे देख सकते हैं पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी के डीएसडब्ल्यू के द्वारा से नोटिस जारी किया गया, जो कि नोटिस यहाँ पे मेंशन किया गया दो सौ तिरासी यहाँ पे नोटिस नंबर है। सर्वप्रथम हम इस वीडियो में हम बताना चाहेंगे कि आपका जो है कब से कब तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया वाला। तो यहाँ पे दोस्तों मेंशन किया गया रजिस्ट्रेशन डेट, तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे 2022 से 24 वाले स्टूडेंट पीजी के लिए कहा जा रहा है, विद्यार्थियों को इन्फॉर्मेशन दिया जाए, कॉलेज की इन्फॉर्मेशन दिया जाए और आप सभी के गार्जियनों को इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा। कहा जा रहा है कि पीजी के रेगुलर एंड वोकेशनल कोर्स के लिए यानी कि जो रेगुलर कोर्स में आते हैं M A, M S C, M com आते हैं और वोकेशनल कोर्स में B.Lis आता है, MBA आता है, MCA आता है और भी तमाम कोर्स आते हैं। उन तमाम कोर्सों के लिए कहा जा रहा है कि रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है, रजिस्ट्रेशन की जो डेट है दस नवंबर से स्टार्ट होगा और पंद्रह दिसंबर तक चलने वाला है, जो कि बिना विलंब शुल्क के साथ में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। लेकिन किसी कारणवश पंद्रह तारीख तक यानी पंद्रह दिसंबर तक फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो आपके लिए उसके लिए भी एक डेट रखा गया जो कि विलंब शुल्क के साथ में फॉर्म को भरिएगा उन्नीस तारीख तक, यानी उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे कि कौन से स्टूडेंट को कितना पेमेंट लगेगा, तो लास्ट तक बने रहिएगा। तो सर्वप्रथम हम यहाँ पे आते हैं नीचे तो फी स्ट्रक्चर में, तो यहाँ पे दोस्तों मेंशन करके दिया गया है सब कुछ डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं। पीजी में रेगुलर एंड वोकेशनल कोर्स के लिए देख सकते हैं मेंशन कर दिया गया है, यानी M A, M S C, M com and vocational में देख सकते हैं B.Lis और MBA, MCA और भी तमाम कोर्स जो भी उन, उन सभी कोर्सों का फी स्ट्रक्चर के बारे में कहा जा रहा है। किसी अदर यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन को पास किया है तो उसके लिए आप देख सकते हैं बिना फाइन के साथ में आपको चार सौ इकसठ रुपया आपको पेमेंट करना होगा, जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया। लेकिन कब से कब तक के बीच में, तो दस नवंबर से लेकर के पंद्रह दिसंबर के बीच में आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे चार सौ इकसठ रुपया लगेगा, जो कि यहाँ पे अदर यूनिवर्सिटी के बारे में कहा जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं मेंशन किया गया किसी का जो है यहाँ पे मेंशन किया गया अदर यूनिवर्सिटी से आप ग्रेजुएशन पास किए हैं तो आपको लेट फाइन के साथ में यदि पेमेंट करना चाहते हैं तो पाँच सौ इकसठ रुपये आपको शुल्क देना होगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं अदर यूनिवर्सिटी से पास करते हैं तो उसी के बारे में यहाँ पे जानकारियाँ दिया गया, जो कि उन्नीस तारीख है। तो आप उन्नीस तारीख तक कीजिएगा तो आपको क्या होगा कि सौ रुपये आपका ज़्यादा चार्ज लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन करके रखा गया अदर यूनिवर्सिटी के बारे में। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अदर यूनिवर्सिटी के बारे में मेंशन किया गया, तब चार सौ इकसठ रुपया। यदि आप Patliputra University से रहेंगे तो आपको सौ रुपया कम लगेगा, ठीक है। यहाँ भी सौ रुपया कम लगेगा और यहाँ भी सौ रुपया कम लगेगा और दस रुपया या पंद्रह रुपया जो भी जीएसटी चार्ज लगता है वो अलग चार्ज होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जानकारी हमने दिया। अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे जैसे थोड़ा सा ऊपर आते हैं तो यहाँ पे कहा जा रहा है पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय से आता स्नातक उत्तीर्ण होने वाले स्टूडेंटों के लिए कहा जा रहा है कि डॉक्यूमेंट्स में क्या कुछ लगेगा और जो अदर यूनिवर्सिटी से पार्ट थर्ड कंप्लीट किए हैं उनका डॉक्यूमेंट्स क्या लगेगा। तो यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, देख सकते हैं। कहा जा रहा है कि विद्यार्थियों को इन्फॉर्मेशन दिया जाता है, रजिस्ट्रेशन से वंचित रह जाएंगे यदि आप लोग उन्नीस तारीख तक फॉर्म को अप्लाई नहीं करते हैं तो। और यहाँ पे कहा जा रहा है अन्य विश्वविद्यालय से उत्तीर्ण किए हैं, ग्रेजुएशन यानी पार्ट थर्ड कंप्लीट किए हैं तो उन स्टूडेंटों के लिए इन्फॉर्मेशन दिया जाता है कि माइग्रेशन जो है उसे अपलोड करना जरूरी हो जाता है। और माइग्रेशन का जो है जानकारियों को भी वहाँ पर सबमिट करना होगा कि क्या कुछ जानकारियाँ हो सकता है कि माइग्रेशन सर्टिफिकेट नंबर वहाँ पर मांगेगा और कहाँ कब इशू हुआ है, किस डेट में इशू हुआ है, उन तमाम जानकारियों को मांगा जाएगा, ठीक है। लेकिन आप Patliputra University से पास किए हैं तो उसके लिए वो उतनी दिक्कत वाली बात नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे सब कुछ मेंशन किया गया। आप चाहे तो इसे स्क्रीनशॉट रख सकते हो या फिर टेलीग्राम से जा करके इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे तमाम जानकारियाँ जो भी थी हमने आपके साथ में साझा करने का प्रयास किया है, ठीक है। लेकिन आपको जैसे ही रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं उसके बाद आपको क्या करना है, कॉलेज में जा करके सबमिट करना होगा जिस भी कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ है, ठीक है। तो आपको इस बात को, को ख्याल रखने की ज़रूरत है, ठीक है। और हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर कीजिएगा। हो सकती है कुछ त्रुटियां हो गई होगी तो उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे और कुछ सुधारने की आवश्यकता है तो आप लोग मैसेज जरूर कीजिएगा, कमेंट में बता दीजिएगा तो हम उसे सुधार करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आप लोगों के लिए हम काम करते हैं तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है हमें सही राह दिखाने का, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट अपडेट के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।